आप सभी सनातन बंधुओं को जै माता दी जो भी इस वीडियो को देख रहा है कमेंट बॉक्स में क्या लिखें जै माता दी तो आएए आज हम जानते हैं कि नवरात्री के दूसरे दिन की संपुर पूजा विधी क्या है साथ में यह भी जानेंगे कि पूजा का शुब महूरत क्या है क्योंकि बिगर महूरत के की गई पूजा विनाशकारी होती है साथ में यह भी जानेंगे कि दूसरे नवरात्रे में किस देवी की पूजा की जाए तो देर ना करते हुए हम सीधे चलते हैं पंचांग की और पंचांग क्या कहता है तो जो सबसे पहले चोगडिया लग रही है 10 अप्रेल को बहन लग रही है लाब की चोगडिया इस चोगडिया में आराम से आप पूजा कर सकते हो लाब का फल मिलेगा यह चोगडिया है 6 बज के 2 मिनट से 7 बज के 37 मिनट तक सुबै इसके बाद में लग रही है अमरित की चोगडिया अमरित की चोगडिया में की गई पूजा अमरित का फल देने वाली होती है यह चोगडिया लग रही है सुबह 7.37 मिनट से 9.12 मिनट तक, इसके बाद में आपको पूजा नहीं करनी है, क्यों? क्योंकि काल की चोगडिया लगीगी, काल की चोगडिया में काल जैसा फल मिलेगा, यह चोगडिया कितने बजे से है? सुबह 9.12 मिनट से सुबह 10.47 मिनट त क्योंकि शुब की चोगडिया आ जाएगी वह शुब का फल देगी यह कितने बजे से है सुबह 10 बज के 47 मिनट से दोपहर 12 बज के 22 मिनट तक इसके बाद तो बिल्कुल भी पूजा ने करने कान पकड़ लेने हैं वो क्यों क्योंकि राहुकाल लग जाएगा इसके बाद राह हैं हम सीधा कहां कि किस देवी की पूजा करनी है हमें दूसरे नवरात्रे में तो वह देवी का नाम है मा ब्रह्मचार्णी बोलो ब्रह्मचार्णी मया कीजे अब सीधा आते हैं अपनी पूजा की और कि पूजा की संपुर्ण विधी क्या है देखो आसन बिछाना है बैठ उसे पवित्र कर दीजिए, आपके चरणों में बारंबार प्रणाम है, इसके बाद में क्या करना है, माता को इश्नान कराना है छीटा दे करके, और मन में भावना रखनी है कि मैं ब्रह्म चारणी मिया को इश्नान करा रही हूं या इश्नान करा रहा हूं, इनका सरूप कैसा है क्रॉम पे देख लेना सरूप इस प्रकार से है कि वाइट वस्तर में है माता कमंडलू हात में है और तुलसी की माला लिये हुए है बहुत ही सुन्दर सरूप है ब्रह्मचारणी मिया का इसके बाद में क्या करना है मूली तोड़नी है मिया के आगे चड़ानी है मिया से प् कुम कुम या तो कुम कुम लगा दो आपके पास में कुम कुम है और या फिर मर्यागल चंदन है तो मर्यागल चंदन माता को अर्पित करना है इसके बाद में मैया को लाल पसंद है तो लाल गुलाब की माला लानी है और मैया को पहनानी है हाथ में पुष्प लेने है अर्पि क्या है वहे है गुड की शक्कर वाइट बाली मतला न देशी खान वाली ये गुड की शक्कर घुरे वाली जो होती है न वहे लाना और वहे यदि ना मिले आपको तो मिसरी लाना और मिसरी भी खुली वाली नहीं वो धागे वाली मिसरी लाना मूं में पानी आ गया तो धागे जलेना है, संकल्प बिल्कुल सिंपल भासा में बोलना है जैसे सीधी सादे हम, वैसे सीधी सादे हमारी मैया, तो कैसे बोलेंगे संकल्प? हाथ में जले करके बोलना है मैया, ये छेत्र है, और इस छेत्र में मेरा ये मकान नंबर है, आज ये तिथी है, शुकल पक्ष है, चैत्र मास है, और मया, मेरा नाम ये है, मेरा गुत्र ये है, मेरी पती का नाम ये है, और ये गुत्र है, तो माता से कैसे परातना करने है हाथ में जले करके, कि हे माता, मैं नो दिन की पूजा कर रही हूं, या नो दिन की वरत कर रही हूं, य आज उसका दूसरा दिन है, हे ब्रह्मचारणी माता, मेरे परिवार पे अपनी कृपा बरसाई रखो, समस्त जन पे, समस्त भारत वर्ष पे, पूरे विश्वे पे अपनी कृपा बरसाई रखो, अपनी छत्र चाया बनाई रखो, इस प्रकार से कहकर के वह शंकल्प छोड़ देना, यानि जल माता के सामने छोड़ देना है, अब माता को सबसे प्रिय पाठ है, उसका नाम है देवी कवच, उसका पाठ करना है, अब आप कोगे हमें तो आता नहीं, तो चंता क्यों करते हैं, रादे भाई है ना, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, देवी कवच का, उसे दुर्गा कवच भी कहते है, सुनने मात्र से भी संपून पूजा का फल, संपून पाठ का फल मिल जाएगा, और दुर्गा शब्शती का भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, इसके बाद में क्या करना है, धर्ती पर हलका सा जल छोड़ करके, और गोमुक ऐसे बना करके, उस जल को ले करके, और ऐसे आख से लगा लेना है, अब माता की आरती करनी है, आरती के बाद में जल छड़कना है, और तीन बारी बोलना है, ओम शान्ती ही, शान्ती ही, शान्ती ही, और इसके बाद में जैकारा लगाना है, बोलो ब्रह्मचारणी मया की जै इस प्रकार से बड़ी सुंदर विधी है छोटी सी विधी मैंने आपको बताईए आप इसका लाब उठाईए और जो भी माता के भक्त हैं बड़ी संदर संदर वच्चे हैं माता की उपासना कर रहे हैं उनके साथ में ये वीडियो शेयर कीजिए जिससे वह भी इस पूजा का लाब उठा सकें आप सभी को फिर से दूसरे नवरात्री की हार्दिक्षुप कामनाए जै मा दुर्गा, जै मा भवानी, जै मा ब्रमचारणी